आज बनाएँगे karela pyaj की बिल्कुल नए तरीके की करेले की सब्जी। ये सब्जी बिल्कुल भी कड़वी नहीं होगी, इस बात की गारंटी है। इस तरीके से बनाएँगे, एक एक स्टेप को फॉलो करेंगे तो कभी भी करेले आपके कड़वे नहीं बनेंगे, इतने टेस्टी बनेंगे कि इन्हें बच्चे भी बड़े मज़े से खाएँगे। तो इन करेलों को बनाने के लिए हमने सबसे पहले करेलों को अच्छे से धुल लिया है और इन्हें पोंछ लिया है ताकि जो भी गंदगी डस्ट हो वो निकल जाए। अब इन्हें हम इस तरीके से काटेंगे गोल गोल पीसेस में। इससे जो इसमें जो बीज होते हैं ना, जब हम इनकी सब्जी बनाते हैं तो ये अपने आप से ही अलग हो जाते हैं, हमें इनको निकालने की ज़रूरत नहीं। अगर आपको बिल्कुल भी बीज पसंद नहीं है तो आप इन्हें चाहे तो निकाल भी सकते हैं। तो सारे करेले हमने अच्छे से कट कर लिए हैं बढ़िया से। अब हमें इन्हें बाद में नहीं धुलना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। अब इनको डाल देंगे एक बड़े बर्तन में। इसमें डालेंगे चौथाई चम्मच के करीब हल्दी पाउडर और आधा चम्मच के करीब इसमें डालेंगे नमक। और नमक डालकर इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे इन करेलों में बढ़िया से। और इनको इस तरीके से चाहे तो इस तरीके से मिला लीजिएगा, इस तरीके से, या फिर आप हाथों से भी इन्हें अच्छे से मिला लीजिएगा ताकि करेले में हल्दी और नमक अच्छे से मिल जाएं। ये सारी चीज़ें मिलाकर हमें सबसे पहले रख देनी है, क्योंकि जब तक हम सब्जी बनाएंगे तब तक ये अपने आप से अपना पानी छोड़ देंगे। तो ये वाला स्टेप हमें सबसे पहले ही करना है और इन्हें हमने मिलाकर छोड़ दिया है। अब दूस अब इस सब्जी को बनाने के लिए एक कढ़ाई में हमें सरसों का तेल गरम करना है। सरसों के तेल से करेला बहुत अच्छे बनते हैं। एक बार इस तरीके से बनाकर देखिएगा, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। जब ये तेल अच्छे से गर्म हो जाए तब इसमें डाल देंगे एक चम्मच भरकर सौंफ, आधा चम्मच ज़ीरा और चौथाई चम्मच के करीब हींग। सौंफ का टेस्ट इसमें बहुत अच्छा आता है, सौंफ को ज़रूर डालिएगा। ज़ीरा को चाहे तो स्किप कर सकते हैं, पर सौंफ ज़रूर से डालना है। सभी को अच्छे से मिला देंगे और इसमें डाल देंगे प्याज। तो यहाँ पे लगभग हमने 200 ग्राम के करीब प्याज लिया है, 250 ग्राम करेला है, या फिर आप बराबर क्वांटिटी भी रख सकते हैं, जितना प्याज उतने करेले। इससे बहुत ही अच्छी ये सब्जी बनकर तैयार होगी। थोड़ा बहुत प्याज कम या ज़्यादा हो सकता है, पर बहुत कम क्वांटिटी में ना यूज़ करें। इससे करेले में बहुत, क्योंकि प्याज में मीठापन होता है और करेले कड़वे होते हैं, तो इनका जो बैलेंस होता है वो इस सब्जी को बहुत ही बढ़िया बना देता है। तो प्याज को हमें हल्का सा फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच भरकर देगी मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, चौथाई चम्मच के करीब रेगुलर लाल मिर्च और चौथाई चम्मच करीब हल्दी पाउडर।
सभी मसालों को प्याज के साथ एक बार अच्छे से मिला देंगे और ये जब तक हमने इन सभी चीज़ों को भूना है तब तक करेलों ने भी अपने सा, अपने साथ पानी छोड़ दिया है। अब हमें इस पानी को नहीं निकालना है, इसी के साथ हमें इस करेले को डाल देना है और प्याज के साथ मसालों में एकदम करेले को हमें अच्छे से मिलाना है। मिलाना है मतलब इन्हें हमें भूनना है। इन्हें करेलों को जितना अच्छे से हम फ्राई करेंगे, जितना अच्छे से ये फ्राई होंगे, उतना ही इनका टेस्ट अच्छा आएगा और इनका कड़वापन चला जाएगा। तो इन्हें अच्छे से मसालों के साथ फ्राई कर लिया है। अब उसमें डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। ध्यान रखिएगा कि नमक हमने पहले भी यूज़ किया है। तो नमक डालकर फिर से हमें इनको अच्छे से मिलाना है और गैस की फ्लेम को मीडियम रखते हुए मसालों के साथ करेलों को अच्छे से फ्राई करना है। अगर आप प्याज को पहले पूरी तरह से भून लेते तो फिर करेले के साथ प्याज जल जाता। इसी वजह से हमने प्याज को बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं किया। अब इन सभी चीज़ों में लगा देंगे लिड और इन्हें दो से तीन मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पे ही पकाइएगा, नहीं तो ये जल सकते हैं क्योंकि इसमें पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं होता। अब इसको हमने लिड हटाई दो से ढाई मिनट के बाद और इन्हें अच्छे से चलाते जाना है। मैं टाइमिंग बता रही हूँ, आप टाइमिंग की बिल्कुल भी ना वो करें, नहीं तो कभी-कभी गैस कम या ज़्यादा भी हो सकती है, तो बीच-बीच में इनको देखते जाइएगा। और ये देखिए, इनको अच्छे से फ्राई किया था तो करेला अपने आप में बढ़िया से पक गए हैं, लेकिन अभी हम इनको फ्राई करेंगे और इससे ये बहुत ही बढ़िया बनेंगे। अब करेला पक चुके हैं तो लास्ट में डालेंगे इसमें एक से डेढ़ चम्मच भरकर अमचूर पाउडर। ये ज़रूर से डालिएगा, बिल्कुल इसे स्किप ना करिएगा। अमचूर पाउडर डालकर सभी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे और गैस को लो करके इसे हमें तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से भूनना है। जितना हम अच्छे से भूनेंगे उतना ही टेस्ट इसका बढ़िया आएगा। तो हमें इसे तीन से चार मिनट तक लगभग बढ़िया से भून लेना है। अब लास्ट में लिड लगा देंगे, गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और बस ये हमारी बहुत ही टेस्टी चटपटी बिना कड़वाहट के करेले की सब्जी बनकर तैयार है। अगर आप भी एक बार इस तरीके से करेले की सब्जी बनाएंगे, एक एक स्टेप को फॉलो करेंगे तो आपकी ये करेले की सब्जी कभी भी कड़वी नहीं होगी और इसे बड़े से लेकर बच्चे तक सभी मज़े से खाएंगे। ये चटपटे मसालेदार करेले की सब्जी बनकर तैयार होती है और मेरे घर में करेले की सब्जी खाना सभी को बहुत पसंद है, तो मैं ज़्यादातर अक्सर ऐसे ही बनाती हूँ क्योंकि भरवा करेले बनाने में बहुत समय लगता है और ये फटाफट से बनकर तैयार हो जाते हैं। अगर आपको भी।